नमस्कार, आप देख रहे हैं खास खबर। मैं हूं आपके साथ नेहा परिहार। दुनिया अभी कोरोना वैक्सीन बन जाने से राहत की सांस ही ले रही थी कि वहीं कोरोना के नए स्ट्रेन ने फिर से हाहाकार मचा दिया। यूनाइटेड किंगडम में तेजी से कोरोना के नए रूप के मामले सामने आ रहे हैं, जिसके बाद सिर्फ यूके ही नहीं बल्कि पूरे यूरोप में हालत बिगड़ रही है। कई यूरोपीय देश ने यूके से अपनी विमान सेवा भी बंद कर दी है, जबकि कुछ लोगों ने आने जाने वाले लोगों पर सख्ती बढ़ा दी है। कोरोना का स्ट्रेन पुराने वाले कोरोना से 70% ज्यादा घातक है, जिसको लेकर लोगों की चिंता बढ़ना लाजमी है। वहीं ब्रिटेन से फैल रहे इस कोरोना के नए स्ट्रेन को देखते हुए कुछ देशों ने सख्ती बढ़ाई है। जर्मनी में लॉकडाउन के जिन नियमों से पहले छूट दी गई थी, अब उन्हें वापस लिया गया है। बता दें कि जर्मनी में 10 जनवरी तक लॉकडाउन के नियमों में सख्ती बढ़ा दी गई है। ब्रिटेन में पाए गए कोरोना वायरस के नए स्ट्रेन को लेकर देश में भी एहतियात बरती जा रही है। ब्रिटेन से भारत आने और जाने वाली सभी फ्लाइट को रोक दी गई है। वहीं दिल्ली सरकार ने पिछले दो हफ्ते में ब्रिटेन से आए सभी लोगों की घर-घर जाकर जांच कराने का फैसला किया है। बता दें कि 9 दिसंबर से अब तक ब्रिटेन से लगभग 7000 लोग दिल्ली पहुंचे हैं। खास खबर में फिलहाल इतना ही। खबरों के लिए बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।